बिहारी नियूज में आपका स्वागत है बिहार में भी नदियों के प्रवाह का अधियन केंद्र बनेगा अब इसके लिए पूने जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब आपको बताते चोले कि ये अधियन केंद्र देश का दूसरा केंद्र होगा और ये केंद्र निर्मान अधीन है जो की जुड़ बन कर तयार होन जी हां बीते दिन सुपॉल जुले के वीरपूर में बिहार कोसी बेसिन विकास पर योजना के तहट नर्मान अधीन इस भौतिक प्रतिमान केंद्र का निरिक्षन मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने किया और अधिकारियों को इस से जुड़ी कई दिशा निर्देश भी दि एस अधिकारी से किये घंटो पूछताच बीपेसी सरसथवी पीटी परिक्षा क्वेशन पेपर लीक मामले में एओ यू ने एक आईएस अधिकारी से घंटो पूछताच की है मीडिया में चड़ रही खबरों की माने तो बीते दिन करीब डेड़ घंटे तक आईएस अधि अधिकारी e-ou-y-ook के मुझ्हाले में रहे और अधिकारिक तोर परिंका बयानधर्च किया गया है जो e-ou-you की तरफ से बनाई गई स्पेशल जाज़ टीम में शामिल अधिकारियों ने किये हाला कि E.O.U. के अधिकारी का दावा है कि I.S. अधिकारी ने उन्हें सहीयो किया पूछे गैस सवालों का सही तरीके से जवाब दिया जो जानकारिया उनके पास थी उसे शेयर किया है गेहूं के दामों में अबाईगी कमी बढ़ती महंगाई में गेहूं और गेहूं के आटे की कीमतों को देखते वे सरकार की आखे खुली है और केंदर सरकार ने इसको देखते वे बड़ा कदम उठाया है गेहू की आंटे की कीमत बढ़ती देखते वे कि इंदर सरकार ने भारत से गेहू के नर्यात पर रोक लगा दी है भारत ने बढ़ती घरेलू कीमतों को नियंत्रत करने के लिए ये फैस्ता लिया है केंदर सरकार ने इसकी जानकारी देते वे कहा कि गेहूं के निर्यात नीती ततकाल प्रभाव से प्रवत्ति बंधित है ये भी स्वष्ट किया है कि भारत सरकार द्वारा अन्यदेश को उनकी खादे सुरक्षा जरूरतों को पूरा करने के लिए और उनकी सरकारों के अनुरोध की आधार पर दी गई अनुमती की आधार पर गेहूं के निर्यात की अनुमती दी जाएगी इंडो नेपाल बॉर्डर सड़क को टू लेन से फोर लेन बनाने का किया अगर है पत्निर्बान मंत्री नितिन नवीन ने केंद्रे ग्रह मंत्री से मुलाकात किया और अनरोथ किया है कि इस दौरान पत्निर्बान मंत्री ने ग्रह मंत्री से अनरोथ किया कि सड़क की चौराई को 7 मीटर से बढ़ा कर फोर लेंड किया जाए आपको बताते चले कि राजु में करीब 552 किलोमीटर लंबाई में से करीब 184 किलोमीटर से बिटुमिनस का काम हो चुका है जल्द मिलेगी उमस भरी गर्मी से रहात बिहार में खासकर दक्षिनी भाग के लोग उमस भरी गर्मी से परिशान है इस कारण ताप मानबढ़े से बादलो का अंदर्वान भी बढ़ा है जिसके बाद बारिश की संभावना बढ़ती जा रही है मौसम विज्जान केंद्र पट्ना के अनुसार इनके प्रभाव प्रदेश में जमाज़म बारिश की स्थाथी बना रही है इसी वज़े से राजु में पिछले 24 घंटे के दारान प्रदेश के उत्तर पस्षिम उत्तर मध्य और दक्षिन बिहार में हलकी से मध्यमस्तर की बारिश तरच की गई है इसके साथ ही कुछ सानों पर 40-50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चली मौसम विभाग की माने तो 14-18 मई तक उत्तर बिहार के जिलों में आसमान में हलके बादल छाय रह सकते हैं एक से दो दिन तक मौसम में आमतोर पर शुश्क रहने की संभाव ना भी बनी हुई है किसानों की इतनी आमदनी नहीं कि वो क्रिशी अंतर खरीच सके एक आंकडे के अनुसार बिहार के करीब 86 प्रतिशत लोग क्रिशी पर निर्भर है लेकिन किसानों की आमदनी इतनी नहीं है कि किसानी करने के लिए जरूरत पढ़ने वाले क्रिशी अंतर बिना सरकारी सहायता के खरीच सके वो पूरी तरह से यहां पर सरकार द्वारा क्रिशी अंतर पर मिले अनुदान पर निर्भर है यही कारण है कि राजी सरकार ने एक साल यंतरों पर अनुदान देना बंद किया तो क्रिशी अंतरों की संख्यात्मक खरीद एक तिहाई ही रह गई और यंतर खरीद का बाजार धरा शाही हो गया मालूम हो कि राजी सरकार ने पिछले साल क्रिशी अंतरों पर अनुदान देना बंद कर दिया था इसका सीधा असर क्रिशी अंतरों के बाजार पर पड़ा राजु में क्रिशी अंत्रों का 400 करोड का व्यापार सरकारी सहायता के अभाव से मातर 20 करोड पर समठ गया है सोमवार से विश्म सरया भवन में खुल सकेंगे कारियाले बिहार के सबसे बड़े कार्याले विश्व सरया भवन में 11 मैं को सुबह सुबह भयंग कर आग देखने को मिली थी जिसको देखते ही देखते साथ मी मंजल तक भीशन आग लग गई जिसकी बाद कई जरूरी दस्तावे सहित कई सामान भी जल कर बरबाद हो गए जिसकी वज़े से कार्याले का काम भी पूरी तरीके से तीन दिन ठप रहा है लेकिन अब इस भवन में चौथी मंजल तक जाने को हरी जंडी मिल गई है आपको बता देगी पटना में भीशन आग की चपेट में आए विश्व सरया भवन की चौथी मंजल तक के कार्याले सोमार से खुल सकेंगे आई आई टी पटना के तीन सदस्य विश्व चग्यों की टीम ने पूरी जाच के बाद हरी जंडी दे दी है वही सबसे अधिक नुकसान वाले ग्रामीन कारे विभाग का काम दूसरी जगह शिफ्ट होगा बिहार में नया समाहर नाले भवन परिसर निर्मान का मार्ग हुआ प्रशस्त हो गया है आपको बता देगी सर्वोश नायाले ने इस मामले में चल रहे एक सिवल मैटर को आज निरस्त कर दिया पतना हाई कोट के खिलाब दायर याचुका को खारच करते वे सीर्श कोट ने नए कलेक्टरेट परिसर बनाने को हरी जंडी दे दी है मालूम हो कि पतना हाई कोट के फैसले को सुप्रीम कोट में चुनौती दी गई थी साथ युन्हा ने पतना के जिलाधिकारी यहाँ चल रहे कारियाले को अन्यत्र स्थानांदृत करने को कहा है बताये गया है कि नयास महारणारे भवन अत्याधुनिक सुपधाओं से लैस एक उत्कृष्ट भवन होगा राजसभा संसत का तेजस्वी से सवाल जातिये जंगर्ना से बिहार के यवाँ को क्या होगा फाइदा फिलहाल बिहार में जातिये जंगर्ना एक ऐसा मुद्दा है जिसकी च्रिंगारी हमेशा लगी रहती है आई दिन कोई न कोई इस पर अपना बयान दे कर इस च्रिंगारी को सुलगानी का काम करता है इस इकलम में मुजफर पर पहुचे राजसभाद सांसद विवेक ठाकुर ने कहा है कि राश्ट्रिय जंतादर के नेता तेजस्वी यादफ ने घोश्रा की थी कि वो अन्य पिछ्रा वरगी की जंगर्ना के वास्ते दबाव बनाने के लिए बिहार से दिली तक पदियात्र शुरू करेंगे रावजद के प्रयासु से ही बिहार वधान सभा के दोनों सदनों दौरा जाती जंगर्ना के समर्थन में दो बार से प्रस्ताव पारिद किया गया है मही तेजस्पी आदफ की प्रदियात्रा पर भी सवाल उठाते हुए उन्हाने कहा कि जाती आधारी जंगर्ना से विहार के युवां को क्या फायदा होगा मंदिलों में विश्वास नहीं रखने वाले मांजी वैशनव देवी के दर्बार में लगाएंगे हाजरी बिहार के पुर्व मुख्यमत्री जीतन्रा मांजी अगले दस दिनों तक बिहार के बाहर विभिने कारिक्रम में हिसा लेंगे इस दोरान वो बिहार के विकास और उन्नती की दुआ के लिए माता वैशनव देवी के दर्बार और अजमेर शरीफ के दर पर भी जाएंगे रजीश शुकुमार ने बताये कि श्री मांजी जी 18 माई को माता वैशनव देवी के दर्बार में अपनी हाजरी लगाएंगे कि नहीं ने मंदर में जाने नहीं दिया गया था इसलिए वो मंदरों में विश्वास नहीं रखते हैं बिहार को मिले कुल 69 DSP बिहार लोग सेवा आयोग द्वारा 65 संयुक्त परिक्षा के आधार पर बिहार पुलिस सेवा के लिए 60 अभियर्थियों के नुसांशा की गई जो की पूरी कर दी गई है बिहार पुलिस को 60 ने DSP मिरे हैं ग्रेव भाग ने परिक्षमान पुलिस उपाधिक्षकों को वेतनमान लेवन नौ में नियुक्त किया है जिन ट्रेनी DSP की नियुक्ती हुई है अनिश्राना, चंदन कुमार, ठाकुर, आयूश्रिवास्तव, हिमान्शु कुमार, पौरुष अगरवाल, निशान्त कुमार, आलोक कुमार, कनिश्कु श्रिवास्तव, सहीत कुल 60 अव्यर्थी शामिल है इन सभी को परिक्षमान DSP को योगदान के समय दहेज ना लेने और ना ही देने की घोशना पत्र देना होगा एक लाग से ज़्यादा सिक्षकों की जा सकती है नौकरी विहार के करीब एक लाग से ज़्यादा सिक्षकों की नौकरी खत्रे में पड़ गई है प्राथमिक सिक्षाने देशक ने सभी जिलो को निग्रानी जाज के मदिल अजर निर्देश भेजा है सेम नितीश कुमार ने 3 फरवरी 2022 को नियोजित सिक्षकों की प्रमान पत्रों की निग्रानी जाज की समिक्षा की थी उस दोरान सिक्षामंत्री मुझे कुमार चौधरी ने बताया कि करीब एक लाग से अधिक सिक्षकों के फोल्डर निग्रानी जाज के लिए अब तक अनुगलब्ध है ऐसे में विभाग नहीं ये निर्ने लिया है कि ऐसे सिक्षकों की नौकरी समाप्त की जाएगी चुराग का तीखा तंच आप रोजगार दे नहीं पा रहे हैं तो ऐसे मुद्ध को तूल देते हैं मुंबई के हरुमान चालीसा का सर विहार की सियासत पर भी पढ़ रहा है इस बीच चुराग पासवान ने इसको लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने इस मुद्धे पर सरकार को घेरते वे कहा कि मैं ध्यान भटकाने वाले मुद्धों को क्यों तूल दू आप रोजगार दे नहीं पा रहे हैं तो आप हिंदु मुसल्मान करते हैं आप रशाचार मिटा नहीं पाते तो ऐसी चीज़ों को तूल देते हैं जुनको लाउट स्पीकर पर अजान करना है वो खुशी खुशी कर रहे हैं जुनको हनुमान चौली सा पढ़ना है वो पढ़ना है मुझे लाउट स्पीकर की जरूरत नहीं है मैं गाड़ी में बैठे बैठे हनुमान चौली सा पढ़ लेता हूँ देश के साथ-साथ बिहार में भी कोरोना ने पैर पसार ना शुरू कर दिया है हालाकि राजुमे ताजा रिपोर्ट के मताविक स्थती सामाय ने बनी हुई है लेकिन फिर भी आख्डों पर ड़ डाले तो राजुमे संक्रुमन की दर में कमी आई है राजु में कोरोना के आक्टिफ मरीजों की संख्या 56-48 हुई है बीते दिन जारी किये गए पिछले 24 घंटे के रिपोर्ट के रसार राजु में कुल 93,358 संपल की जाच हुई तो इसकी बाद राजु में महस्तीन नए कोरोना के वामले मिले हैं जो की राजधानी पटना के है IPL 2022 के 60 मैच खेले जा चुके हैं मगर सीजन की शुरवात से अभी तक औरेंज कैप की रेस में राजुस्थान रोयल्स के जोस बटलर का वर्चा सबबर करार है वही परपल कैप पर भी राजुस्थान के लेग स्पिनर यजुवेंदर चुहल का लंबे समय से कबजा था मगर पंजाब किंग्स की खिलाफ वे मुकाबले के बाद वानिंदू हसरंगा ने आखिरकार ये कैप अपने नाम कर लिया है हसरंगा और चुहल के नाम सीजन 23-23 विकेट है मगर बहतर एकनॉमी होने की वज़े से परपल कैप RCB के लेग स्पिनर हसरंगा के पास है पंजाब किंग्स की खिलाफ चार ओवर के कोटे में 15 रन खर्च करके दो विकेट लेने वाले हसरंगा ने ये जुमेंदर रुचहल से परपल के आप छीन लिया है कल हमारे दुआरा पूछे गैस सवाल का जवब आपमें से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत-बहुत धनिवाद आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है के नाम है रंजीत मिश्वा, कुश कुमार यादव, अविनाज भारती, महेश तास, कुल्रीब कुमार, नुनो कुमार, श्याम वर्मा, ग्यानी कुमार आप इसी दर हमारे सवालों का जवाब देते रहें, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो शेले बढ़ते हैं, आज के सवाल क्यों, राज का सवाल कुछ इस प्रकार है, राज की सफाई विवस्ता को आप पांच में से कितने अंक देंगे अपने जवाब में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसके साथ ही, आज के लिए वस इतना ही बिहार की बड़े खबरों से अबडेटेट रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बला आइकॉन दबाना ना भूले, धन्यवाद